नमस्कार दोस्तों, welcome back to my YouTube channel econtent vb. सारे कैडेट्स को मैं इस वीडियो के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि कल सोमवार को हमारे कॉलेज के अंदर जितने भी छात्रों ने पिछली बार Enrollment में हिस्सा लिया था और जो छात्र सिलेक्ट हुए हैं, ये वीडियो सिर्फ उन्हीं छात्रों के लिए है। सभी छात्रों को बताया जाता है कि कल सोमवार को सभी छात्रों को सुबह नौ बजे हमारा जो कॉलेज है उस कॉलेज के ग्राउंड के ऊपर जहाँ पर आप पिछली बार आए थे वहाँ पर आपको कुछ डॉक्यूमेंट के समेत आना है। आते वक्त हर कैडेट को एक बात का ध्यान रखना है और वो बात यह है कि आप आने से पहले कुछ न कुछ खा के ज़रूर आइएगा। साथ में आप अपनी पानी की बोतल कैरी कीजिए तथा हर कैडेट को कोविड के चलते मास्क, सैनिटाइज़र इसका भी अपने साथ में लेकर आना ज़रूरी है। आपकी Enrollment प्रोसेस सुबह दस बजे शुरू की जाएगी और यह प्रोसेस फाइनल होगी। लास्ट Enrollment प्रोसेस के अंदर हमने जो प्रोसेस किया था उससे थोड़ा ये प्रोसेस टफ होने वाला है। इस प्रोसेस के अंदर बॉयज़ के लिए सोलह सौ मीटर की दौड़ होगी और गर्ल्स के लिए आठ सौ मीटर की रनिंग की जाएगी और बॉयज़ के लिए मिनिमम सबकी हाइट वन सिक्सटी फाइव सेंटीमीटर से ज़्यादा होनी चाहिए और गर्ल्स कैडेट के लिए उनकी हाइट वन फिफ्टी सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर से ज़्यादा होनी चाहिए। अब यहाँ पर हमने मिनिमम क्राइटेरिया बता दिया गया है, लेकिन मैक्सिमम जिसकी हाइट अच्छी होगी और जो कैडेट हर इवेंट में अच्छा करेगा वही कैडेट फाइनल में कल सिलेक्ट हो पाएगा। इस बात का सभी कैडेट ध्यान रखें। अभी कल जब आप आओगे तो आते वक्त हर कैडेट को एक बात का ध्यान रखना रखना है और वो ये है कि आपको आपके साथ में कुछ डॉक्यूमेंट्स लेकर आना है। अभी डॉक्यूमेंट्स जो लेकर आपको आना है उसमें सबसे जो अहमियत वाला डॉक्यूमेंट है वो है हमारे कॉलेज की एडमिशन रिसिप्ट। मतलब आपने टीसी कॉलेज के अंदर जो एडमिशन लिया है, उस एडमिशन का आपने जो पैसा भरा था, उसका आपके पास अगर रिसिट होगा तो वो रिसिट आपको लेकर आना है। और दूसरी बात, आपके पास कोई एक फ़ोटो आइडेंटिटी कार्ड होना चाहिए। फ़ोटो आइडेंटिटी कार्ड का मतलब है कि आपके कॉलेज के एडमिशन रिसिट के ऊपर जो आपका नाम लिखा गया है, उसी नाम का दूसरा एक और आपके पास फ़ोटो आइडेंटिटी कार्ड होना चाहिए, जो आपका जो अभी रिसेंट वाला फेस है उससे मैच होना चाहिए। इसमें हम लोग कह सकते हैं आपका ड्राइविंग लाइसेंस होगा, आपका आधार कार्ड हो, आपके पास आपका पैन कार्ड होगा, वोटिंग लाइसेंस होगा, या फिर कोई भी गवर्नमेंट का इशू किया गया कोई भी फ़ोटो आइडेंटिटी कार्ड, इस कार्ड का लेकर आना ज़रूरी है। आपके पास कल अगर ये दो डॉक्यूमेंट नहीं होते तो आपको गेट के अंदर नहीं छोड़ा जाएगा। इस बात का सभी कैडेट ध्यान रखें। मतलब इन दो डॉक्यूमेंट का होना अत्यंत ज़रूरी है। अब नेक्स्ट जो डॉक्यूमेंट है वो ये है कि बहुत सारे ऐसे कैडेट थे उस दिन जिन्होंने हमसे कहा था कि हमने कराटे किया है, हमने सिंगिंग किया है, हमने डांसिंग किया है, हमने कहीं स्टेट लेवल पे पार्टिसिपेट किया था, नेशनल लेवल पे पार्टिसिपेट किया था, इससे पहले कहीं NCC किया था। तो जितने भी कैडेट्स ने ये सब कहा था तो हमने उन्हें नोट करके रखा है। तो वो कैडेट्स अपने साथ में जि, जितना हो सके वो सर्टिफिकेट कैरी करें। अगर किसी कैडेट को किसी कारणवश फिज़िकल सर्टिफिकेट लाना पॉसिबल नहीं है तो वो अपने कैमरे के अंदर उसकी फ़ोटो निकाल के भी उसको लेकर आ सकता है। तथा किसी को कुछ अवार्ड मिला होगा, किसी को नेशनल लेवल पे अवार्ड मिला होगा, स्टेट लेवल पे अवार्ड मिला होगा, तो उस अवार्ड का भी आप सर्टिफिकेट लेकर आ सकते हो। नेक्स्ट डॉक्यूमेंट जो है वो है आपका टेंथ का बोर्ड सर्टिफिकेट। अब आप कहोगे सर इसका क्या लेना देना है, तो हमें हर कैडेट का डेट ऑफ बर्थ चेक करना होता है। वो कैडेट की एज हमारे Enrollment के हिसाब से है कि नहीं है, उसकी डेट ऑफ बर्थ सही है कि गलत है, तो इसको चेक करने के लिए आपका जो टेंथ का बोर्ड सर्टिफिकेट है वो बोर्ड सर्टिफिकेट का होना भी ज़रूरी है। और साथ ही साथ में उस बोर्ड सर्टिफिकेट के ऊपर आपका डेट ऑफ बर्थ मेंशन किया गया होगा। आपने जो टेंथ पास की थी तो टेंथ पास के आपका एक मार्कशीट आया होगा और उसके साथ में एक सर्टिफिकेट भी आया होगा, तो वो सर्टिफिकेट आपको लेकर आना है। उसके बाद में आपका आधार कार्ड, जो हमने पहले भी बोला था कि आपको फ़ोटो आइडेंटिटी चाहिए, तो आप अपना फ़ोटो यानी कि आधार कार्ड भी साथ में कैरी कर लीजिए। और साथ ही में आपकी लास्ट ईयर की मार्कशीट, यानी कि अगर आप इलेवेंथ स्टैंडर्ड में हो तो आपके पास आपकी टेंथ की मार्कशीट की जेरॉक्स होनी चाहिए। अगर आप ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में हो तो आपके पास इलेवेंथ स्टैंडर्ड की मार्कशीट की जेरॉक्स कॉपी होनी चाहिए। और अगर आप first year B A, B com, B S C, B C S, computer है, साइंस या फिर बी वोक में पढ़ रहे होगे तो आपके पास आपने जो ट्वेल्थ किया था तो उस ट्वेल्थ का मार्कशीट का होना ज़रूरी है।
ये सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर आपको कल ग्राउंड के ऊपर सुबह शार्प नौ बजे आपको सभी को आना है। और साथ में जैसे कि हमने पिछली बार भी आपको कहा था कि आपके पास बैंक अकाउंट का जो पासबुक होता है उसका एक ज़ेरॉक्स कॉपी भी होना चाहिए। अभी इसमें से ये सारे डॉक्यूमेंट्स हम उन्हीं बच्चों के लेंगे जो बच्चा फाइनली वहाँ पर सेलेक्ट होगा। लेकिन आपको गेट के अंदर आने के लिए कॉलेज का एडमिशन रिसिप्ट और आपका फ़ोटो आइडेंटिटी कार्ड दिखाना ज़रूरी है। ये डॉक्यूमेंट्स, दोनों डॉक्यूमेंट्स कम से कम कल आपके पास होने ही चाहिए, वरना आपको कल गेट के अंदर एंट्री नहीं दिया जाएगा। इस बात का सभी कैडेट ध्यान रखें और साथ ही में इन सभी डॉक्यूमेंट्स का आपके पास होना अत्यंत आवश्यक है, क्योंकि अगर आप कल सेलेक्ट होते हो तो आपको फॉर्म दिया जाएगा और उसके बाद में आपका एडमिशन का प्रोसेस भी आगे किया जा सकता है। तो आपका आगे एडमिशन प्रोसेस के लिए जो मैंने यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स बताए हैं, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके पास होना ज़रूरी है। और अगर आपको इसके बारे में कोई भी शक या सवाल होता है तो आप इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में आपकी कमेंट आप लिख सकते हो, या फिर ये वीडियो आपके ग्रुप में भेजा जाएगा, ग्रुप में भी आप इसके ऊपर सवाल पूछ सकते हो। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद तथा हमारा जो यूट्यूब चैनल है उसको सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि इसी चैनल के ऊपर हम आपको NCC के बारे में जो भी नोटिफिकेशन होता है, इस नोटिफिकेशन को हम इसी ज़रिए से आपके पास पहुंचाते रहेंगे। धन्यवाद, जय हिंद।